हेलो फ्रेंड्स हिंदू धर्ण में गाय को क्योग पवित्र माना जाता है गाय हिंदूओं के लिए सबसे पवित्र पसू है इस धर्थी पर पहले गायों की कुछ ही प्रजातिया होती थी उससे भी प्रारंबिक काल में एक ही प्रजाति थी आजचे लगबग 9500 वर्ष पूर्व गुरु वरिष्ट ने गाय के कुल का विस्तार किया और उन्होंने गाय की नई प्रजातियों को भी बनाया तब गाय की 8 या 10 नसले ही थी जिनका नाम कामदेनू, कपीला, देवनी, नंदनी, भवमा, आदी था कामदेनू के लिए गुरु वरिष्ट से विश्वा मित्र सहीद कई अन्य राजाओं ने कई बार युद्ध किया लेकिन उन्होंने कामदेनू गाय को किसी को भी नहीं दिया गाय के जिस जगडे में गुरु वरिष्ट के सोब पूत्र मारे गए थे हिंदू दर्म में गाय को क्यों पुजा जाता है उसका महत्व जानिये हिंदू दर्म अनुसार गाय में 33, 33 कोटी के देवी देवता निवास करते है कोटी का अर्थ करोड नहीं प्रकार होता है इसका मतलब गाय में 33 प्रकार के देवता निवास करते है ये देवता है इस तरह बारा आदित्य, आठ वसू, ग्यारा रुद्र और दो अस्विन कुमार ये मिलकर कुल 33 होते है यही कारण है कि दिवाली के दुसरे दिन गोवदन पुजा के अवसर पर गायों की विशेश पुजा की जाती है और उनका मोर पंखो आदित्य से सुंगार किया जाता है हिंदूों के हर दार्मिक कारियों में सर्व प्रथम पुज्य, गनेश्व उनकी माता पार्वती को गाय के गोवबर से बने पुजा स्थल में रखा जाता है ओके दोस्तों यह है गाय को हिंदू धर में क्यूँ पवित्र माना जाता है उसका डेफिनेशन तो आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक किजिए, सब्सक्राइब किजिए और आपके दोस्तों को शेर किजिए थेंक्यू वेरी मच्च जै हिंद